हेलो एवरीवन, तो आई होप आप सभी अच्छे होंगे। आज इस वीडियो में अपन डिस्कशन करने वाले हैं Order Block के बारे में कि Order Block kya hota hai, किस तरह Order Block काम करता है और Order Block का जोन मार्किंग कैसे होता है और Order Block पे आपको एंट्री एंड एग्जिट कैसे करना है। तो इन सारी चीज़ों के बारे में अपन जानने वाले हैं। तो आपके सामने मैंने एक छोटा सा स्ट्रक्चर ड्रॉ किया हुआ है। तो सबसे पहले इसमें अपन देखेंगे कि Order Block आखिरकार काम कैसे करता है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, ये जो इधर वाली रेड कैंडल्स दिख रही है, एक मिनट सॉरी, ये जितनी भी सारी रेड कैंडल्स दिख रही है इनको लेके अपन डिस्कशन करेंगे यहाँ पे, ठीक है, जिसमें सारी चीज़ों के ऊपर आपको बताऊंगा मैं, सारी चीज़ें आपको मैं समझाने वाला हूँ। एक सेकंड, इसको कलर सही कर लेते हैं अपन। ओके, तो आपके सामने जोन मार्किंग कैसे करनी है वो सारा कुछ मैं आपको इसमें बताने वाला हूँ। साथ ही साथ आपको बताने वाला हूँ कि आप सारी चीज़ें कैसे देखेंगे। तो यहाँ पे क्या है कि ये एक स्ट्रक्चर है जो डाउन ट्रेंड को फॉलो कर रहा है, ठीक है। ये पूरा का पूरा पहले इसको अपन समझेंगे यहाँ पे आखिरकार हुआ क्या है। तो मार्केट क्या करता है, किस तरह से मोमेंटम देता है, मैं आपको थोड़ा सा दे देता हूँ। मान लीजिए मार्केट पीछे से आता है, ठीक है, देन यहाँ पे मार्केट अप जा रहा है, थोड़ा डाउन हुआ, अप गया, डाउन हुआ, देन मार्केट ने यहाँ पे अप गया, ठीक है। तो यहाँ तक मार्केट क्या करता है आपका अप जाता है, ठीक है। तो अप जाने से पहले यहाँ पर कोई ना कोई एक बाइंग कैंडल होगी, ठीक है, बाइंग कैंडल होगी और उसी बाइंग कैंडल मैं बना भी देता हूँ, छोटी सी कैंडल बना देता हूँ, इसका कलर चेंज कर देते हैं। ये मान लीजिए आपका बाइंग कैंडल है, ठीक है, ये बाइंग कैंडल है, मतलब कि आपका बिफोर द सेल, यानी कि सेल करने से पहले का जो बाइंग कैंडल होगा, यानी कि जिस पे मार्केट बाइंग गया है, उस कैंडल को आपको क्या करना है, Order Block की तरह मार्क करना है, ठीक है। Order Block की तरह उस कैंडल को आपको मार्क करना है, जो कि इसको अपन मार्क करने वाले हैं, ठीक है। तो इस कैंडल को अपन क्या करेंगे, Order Block की तरह काम में लेंगे। तो यहाँ पे देखिए अब कैसे काम में लेंगे। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि इस पूरी कैंडल को देखिए, यहाँ से टॉप से लेके और जितनी भी ये कैंडल बची हुई है, ये आपका कंप्लीट एक Order Block होगा, ठीक है। ये आपका कंप्लीट क्या होगा, एक Order Block होगा। तो ये आपका मेन Order Block है, ठीक है। मैंने आपको बताया कि Order Block कैसे मार्क करना है। वैसे ही दूसरी कंडीशन में समझते हैं इसको। अब यहाँ पे आइए थोड़ा सा, मैं आपको डायरेक्ट यहाँ पे दिखाता हूँ। यहाँ पे देखिए जहाँ मेरा कर्सर है, यहाँ पे ग्रीन कैंडल है, देन उसके बाद एक रेड कैंडल है, ठीक है।
तो अब मार्केट क्या हुआ कि यहाँ से पहले तो अप मोमेंटम की तरफ गया मार्केट, यहाँ से ऐसे अप गया, पूरा का पूरा अप गया, अप गया, देन यहाँ पे पूरा यहाँ तक सेल आया, ठीक है। तो सेल आने से पहले मार्केट की जो लास्ट बाइंग कैंडल थी टॉप पोजीशन पे, उस कैंडल को अपने को देखना है। तो यहाँ पे जो बाइंग कैंडल है वो ये वाली कैंडल है, यानी कि ग्रीन कैंडल। तो अपने को क्या करना है, इस कैंडल को इस तरीके से मार्क करना है, ठीक है। इस तरीके से आपको मार्क करना है, बट आपका ये थोड़ा सा गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इस कैंडल की क्या हुआ कि बाई कैंडल की जो लिक्विडिटी है वो यहाँ पे देखिए इस रेड कैंडल ने स्वीप कर ली है लिक्विडिटी, ठीक है। अगर आप लिक्विडिटी में पढ़ेंगे तो आपको थोड़ा समझ में आएगा। मार्केट ने यहाँ क्या किया, इस कैंडल की यहाँ पे लिक्विडिटी स्वीप कर ली है। तो जब भी आप जोन मार्किंग करोगे इस तरीके से, तो आपको क्या करना है, साथ ही साथ जो ये बचा हुआ जोन है इसका, ये भी आपको कैचअप करना है। तो ये आपका एक परफेक्ट ob हो गया, ठीक है। यानी कि या आप इसको क्या कहोगे, एक Order Block कहोगे। यहाँ लिख देता हूँ ob, ये आपका ob हो गया, ठीक है, Order Block. अब जैसे ही आपका ये Order Block हो गया, मार्केट डाउन गया, एंड देन मार्केट जब भी आपका अपसाइड डायरेक्शन में आएगा, ठीक है, मान लीजिए थोड़ा कुछ इस तरीके से मार्केट ने मोमेंटम दिया, देन ऐसे आया, देन जब भी मार्केट आपका इस जोन में टैप करेगा तो आपको मार्केट स्ट्रक्चर देख के यहाँ पर सेल करना है, बाय करना है, वो आपको डिसाइड करना होगा। हो सकता है कि मार्केट आपका यहाँ से डाउन ट्रेंड चले जाए, हो सकता है अप ट्रेंड चले जाए, तो वो सारा कुछ आपको देखना होगा, ठीक है। ये इस तरीके से आपको Order Block मार्क करना। अब इसमें कैसे होगा मैं वो भी आपको एक एग्जांपल देके यहाँ पे समझा देता हूँ, ठीक है। इधर आइए थोड़ा कुछ देखिए, यहाँ पे मैंने जिस तरीके से मार्किंग की, अब सेम इसी तरीके से अपन यहाँ पे मार्किंग करेंगे। तो Order Block आप कभी भी लेंगे तो उसको सिंगल Order Block आपको नहीं लेना है। Order Block के साथ साथ आपको एक चीज और देखनी है जिसको कहते हैं imbalance, sorry fair value gap, ठीक है। यानी कि FVG fair value gap, जो बचा हुआ गैप होता है कैंडल्स के बीच में, उसको फेयर वैल्यू गैप कहते हैं, ठीक है। तो फेयर वैल्यू गैप जो होता है वो तीन कैंडल्स को देखा जाता है मिला के, बट उसमें से फर्स्ट कैंडल और थर्ड कैंडल का इम्बैलेंस होता है। देखिए ये फर्स्ट कैंडल ये हो गई, सेकंड कैंडल ये बीच वाली हो गई और थर्ड कैंडल ये हो गई। तो यानी कि फर्स्ट कैंडल का लो और थर्ड कैंडल का हाई। अगर मार्केट डाउन ट्रेंड में तो उस कंडीशन में आपको इम्बैलेंस इस तरीके से देखना है, ठीक है। जैसे मार्केट ने आपका डाउन ट्रेंड गया, देन यहाँ पे मार्केट क्या किया, इम्बैलेंस में टच किया, देन मार्केट डाउन गया फिर, ठीक है। तो इस तरीके से आपको क्या करना है कि जो FVG है, इम्बैलेंस है, Order Block है, इन सबके अलग-अलग आपको सेपरेटली वीडियो मिलेंगे देखने के लिए, जिनमें आपको ये सारी चीज़ें बताई जाएगी। तो इस तरीके से मार्क करना है। तो आपको मैंने अभी बताया FVG, ठीक है, ये आपका फेयर वैल्यू गैप हो चुका, ठीक है।
ये आपका फेयर वैल्यू गैप। अब देखना जब भी फेयर वैल्यू गैप आप देखते हो, जस्ट फेयर वैल्यू गैप के ऊपर जो कैंडल रहेगी वो आपकी Order Block की तरह काम करेगी। हाँ, एक चीज यहाँ पे ये भी आप थोड़ा सा नोट डाउन रखिएगा कि जब भी फेयर वैल्यू गैप जो होगा उसके पास में Order Block होना बहुत ज़रूरी है, और Order Block अगर आप अच्छे से मार्क करना चाहते हो तो उसके साथ में फेयर वैल्यू गैप आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, जरूरी नहीं है कि दोनों चीज़ एक साथ मिले, कभी आपको एक मिटिगेट अनमिटिगेट भी मिलेगा। मिटिगेट अनमिटिगेट का मतलब है कि मार्केट ऑलरेडी उसको टैप कर चुका होगा, देन वो काम नहीं करेगा। ठीक है, तो मैंने आपको यहाँ पे बताया क्या FVG कैसे काम करता है, तो ये FVG आपको मैंने मार्क करना सिखा दिया और यहाँ पे ये Order Block काम करेगा, सॉरी। ठीक है, ये आपका ob हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से आपको जोन मार्किंग वगैरह करनी। अब चलिए अपन चार्ट वगैरह में देखते हैं। तो चार्ट में अगर आप देखेंगे तो थोड़ा आपको इजी तरीके से समझ में आ जाएगा सारी चीज़ें। ये अपना यूरो यूएसडी का एक चार्ट है, इसको थोड़ा पीछे से देखते हैं, यही समझते हैं, चलो कोई ना, डाउन से स्टार्ट करते हैं। देखिए बाई जाने से पहले मार्केट का जो कैंडल था, ठीक है, वो सेल वाला ये वाला कैंडल था, ठीक है, उसके बाद ये सेलिंग कैंडल था, बट एक बीच में बाई और था, फिर ये आपका सेलिंग कैंडल था। ठीक है, अब आपको एक छोटी सी चीज़ यहाँ पे ध्यान रखनी है कि कुछ चीज़ें आपको यहाँ पे सामने बहुत अच्छी देखने को मिलेगी, कुछ थोड़ा अजीब तरीके से भी देखने को मिलेगी, जिनको समझना है। तो सबसे पहले यहाँ से स्टार्ट करते हैं अपन। तो देखिए मार्केट इतना बड़ा बाई दिया, इससे पहले का जो ये मोमेंटम है ये आपकी सेलिंग कैंडल है, इसको आपको इस तरीके से मार्क करना है। ये आपका Order Block हो गया। ठीक है, ये Order Block करेक्ट है, बट मार्केट ने इस Order Block को रेस्पेक्ट नहीं किया एंड देन इससे डाउन गया एंड मार्केट इस कैंडल पे स्विच हो गया। ठीक है, अब यहाँ पे जो मेन आपकी Order Block वाली कैंडल है वो आप कौन सी मानोगे? देखिए सबसे पहली वाली ये वाली जो कैंडल है ये भी अलग है, तीनों चारों कैंडल सब कुछ अलग अलग है। मैं आपको कैसे बताता हूँ, देखो कोई भी कैंडल हो उसका आप विक पकड़ना, विक से ऐसे मार्क करना। ठीक है, सेम चीज आपको क्या करनी है, यहाँ पे कर देनी है। तो इसमें देखिए ये वाली जो कैंडल है इसने विक स्वीप कर दिया, तो यहाँ से लेकर यहाँ तक के बीच में ये देखिए इसने फिर नीचे स्वीप कर दिया, यहाँ पे नीचे क्लोजिंग दे दी। तो सारी कैंडल्स को आप अलग अलग है। हाँ, अगर देखा जाए तो ये वाली जो कैंडल है इसके बीच में सभी कैंडल्स आती है। क्यों? क्योंकि ये इसके इनसाइड बनी हुई है, बट ऐसा उल्टा नहीं देखा जाता, ठीक है। कभी भी आपको मार्केट को लेफ्ट में नहीं देखना है, मार्केट को आपको हमेशा राइट साइड में देखते हुए चलना है। ये देखिए इसके बीच में वैसे थोड़ा ना मार्क करेंगे अपन, नहीं कर सकते। तो इसीलिए यहाँ पे क्या होगा कि आपको जिस तरीके से मार्किंग करनी है वो ये रहेगा कि ये आपका Order Block है, बट आपको Order Block क्या करना है, नीचे वाली कैंडल से इस तरीके से मार्क करना है। अब आपका ये Order Block भी होगा। अब ये Order Block करेक्ट कब होगा, कब इस Order Block को आप करेक्ट मानेंगे, अगर इसके साथ में FVG बचा हुआ है, यानी कि Fair Value Gap बचा हुआ है तो, ठीक है। तो क्या Fair Value Gap बचा हुआ है? हाँ, डेफिनेटली बचा हुआ है। ये देखिए कैसे देखते हैं Fair Value Gap, ये फर्स्ट कैंडल हो गई, ये सेकंड कैंडल, ये थर्ड कैंडल। अगर आपको अभी तक FVG देखना नहीं आता तो लास्ट वीडियो मेरा FVG पे ही है, आप उसे जाके देख सकते हो। तो यहाँ से यहाँ तक क्या होगा, अपन इसको FVG ड्रॉ करते हैं। मैं इसको लिख देता हूँ, ये आपका हो गया FVG, ठीक है। और इस कैंडल से यहाँ से ये डाउन से लेकर ये पूरा अप तक क्या होगा, ये आपका हो गया Order Block ob, ठीक है। तो इस तरीके से आपको मार्क करना है। अब यहाँ पे एक छोटी सी चीज़ आपको और बता देता हूँ मैं, ये बहुत ज़्यादा आपको हेल्पफुल होगा, बहुत ज़्यादा आप trading को इम्प्रूव कर सकते हैं। ये आपको रेड कैंडल दिख रही है, ठीक है। जो भी बाई जाने से पहले लास्ट वाली कैंडल होगी, यानी कि रेड कैंडल, और सेलिंग आने से पहले जो लास्ट कैंडल होगी बाइंग वाली, उन कैंडल्स को देखना है। तो यहाँ पे इस कैंडल का क्लोजिंग यहाँ पे हुआ है, इसके बीच में मिड, यानी कि इस कैंडल से ऊपर क्लोजिंग होना चाहिए और इस कैंडल से नीचे होना चाहिए विक, ठीक है। जरूरी नहीं है ये थोड़ा सा विक ऊपर नीचे कैसे भी हो, बट ये जो रेड कैंडल है इससे ऊपर क्लोजिंग हो और इससे नीचे विक भी होगा तो भी चलेगा। इसे कहते हैं इंस्टीट्यूशनल कैंडल, ठीक है। ये IFSC जब आप करेंगे तो वहाँ पर अलग-अलग तरह की कैंडल्स वगैरह अलग-अलग तरह की चीज़ें आती है, वो आपको बताया जाएगा, ठीक है। तो आपने वो भी मार्क कर दी। अब उससे ऊपर चलते हैं, मार्केट थोड़ा और ऊपर गया, ऊपर गया, देखिए यहाँ पे भी काफ़ी सारे Order Blocks हैं, बट वो काम नहीं करेंगे क्योंकि Order Block मैनुअली वही काम करेगा जो डाउन में हो, यानी बॉटम में हो और टॉप पे हो। तो ये आपका Order Block हो गया, ठीक है। अगर कभी मार्केट यहाँ पे आता है तो इसका हल्का फुल्का रेस्पेक्ट करेगा या डायरेक्टली उड़ा देगा। यहाँ पे इसने डायरेक्टली मार्केट्स को आउट कर दिया है, ठीक है। आगे देखिए अब यहाँ पे क्या हुआ, सेम चीज यहाँ पे अगर अपन देखें तो Order Block आपका क्या होगा, ये जो रेड कैंडल है बिफोर दी बाय।
यह आपका क्या होगा, यह आपका हो गया ob. Then ob से ऊपर क्या होना जरूरी है, FVG, यानी कि Fair Value Gap. जब अपन मानेंगे कि ये बिल्कुल परफेक्टली वर्क करेगा, क्योंकि मार्केट क्या होता है कई बार ob को रेस्पेक्ट करना आता है, देन वहां से अप जाता है, ठीक है। ये आपका क्या होगा, FVG यानी कि Fair Value Gap. ये देखिए ये परफेक्टली काम किया। ये देखिए मार्केट बिल्कुल ob के अंदर आया, देन ob से टैप किया और आपको एक अच्छा खासा मोमेंटम यहाँ पे मार्केट ने दिया है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको सारी चीज़ें समझनी है। ये मैंने आपको बाई ट्रेंड के लिए दिखाया, अब सेल ट्रेंड के लिए देखते हैं कैसे काम करेगा, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पर ये बाई था, देन यहाँ पे मार्केट क्या आता है, जैसे नीचे आता है आप बाद में पढ़ेंगे कि इल्यूजमेंट क्या होता है, चोज वगैरह क्या होता है, तो वो सारी चीज़ें आप देखेंगे तो टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग सारी चीज़ें आप समझ जाएंगे कि शॉर्ट टर्म में अपन आईडीएम मार्क करते हैं या ob करते हैं, कैसे करते हैं, वो आपको आइडिया लग जाएगा। तो आपको यहाँ क्या देखना है कि सेल जाने से पहले बाई कैंडल ये थी, ठीक है, इसको अपन मार्क करते हैं, ये आपका बाइंग कैंडल था, ठीक है। बट बाइंग कैंडल का सेम सिनेरियो मैंने आपको बताया इस तरीके से। अब इसमें क्या होगा कि ob आपको कहीं, ob तो आपने मार्क कर दिया, बट इसमें FVG आपको कहीं दिख रहा है, इसमें आपको FVG कहीं पे दिख रहा है, मेरे ख्याल से नहीं दिख रहा है, ठीक है। नीचे वाली कैंडल पे स्विच करते हैं अपन, यहाँ पे आते हैं, ये आपकी एक कैंडल है, यह आपकी फर्स्ट, ये सेकंड, ये आपकी थर्ड कैंडल। तो इन जो दोनों कैंडल्स के बीच में गैप है इसको कहते हैं Fair Value Gap, ठीक है। मैं आपको तीन चार बार बता चुका हूँ, अगर आपने नहीं देखा लास्ट वीडियो देख लीजिए, कंप्लीटली Fair Value Gap आपको समझ में आ जाएगा, trading बहुत अच्छी इंप्रूव हो जाएगी। यह आपका Fair Value Gap है, ठीक है। जैसे ही मार्केट ने Fair Value Gap को टैप किया, देन मार्केट आपका देखिए बूम सडनली यहाँ पे डाउन गिर गया, ठीक है। आगे चलते हैं, मार्केट जैसे ही डाउन गिरा आपने देखा, हाँ अब आप बोलोगे कि ये तो इसको तो ob को तो टैप ही नहीं किया। जरूरी नहीं है कि जब भी मार्केट अप आए या डाउन आए ob को ही टैप करे, आपका ob ये काम ही नहीं किया। यहाँ पे क्या होता है, कभी कभार जो ob होता है Order Block, वो एक्सट्रीम वाला मार्केट लेता ही नहीं, कभी कभी उससे अपर वाला भी ले लेता है। ये देखिए, क्योंकि जहां पे मैंने बोला इम्बे आपको FVG दिखेगा, वहां पे आपको ob डेफिनेटली दिखेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपका क्या होगा, ये Order Block काम करेगा। तो अगर आप इसको ऐसे FVG देखना भी नहीं आता, अपने मिस्टेक कर दिया, तो भी आपके Order Block में मार्केट ने टैप किया, देन डाउन हो गया, बट वो गलती हो जाएगी। आपको दोनों एक साथ मार्किंग करना है ताकि इजी टू अंडरस्टैंड रहे आपको चीजें। नीचे चलते हैं थोड़ा सा, मार्केट यहाँ तक आया, देन यहाँ के बाद मार्केट ने अप दिया। अब यहाँ पर अगर मैं आपको कहूँ कि यहाँ पे आप मुझे बताइए कि आपका Order Block कहाँ पे है, तो आप क्या बताएंगे, किस कैंडल को पकड़ेंगे, इसको, इसको, किसको पकड़ेंगे? आप दो सेकंड के लिए ट्राई करिए कि आपके लिए Order Block कौन सा होगा यहाँ पे।
चलो देखते हैं, ये लास्ट सेलिंग कैंडल थी, इसको मार्क करेंगे कुछ इस तरह, ये आपका Order Block हो गया। बट Order Block की अपन ने एक कंडीशन रखी हुई कि जब भी Order Block बनाओगे उसके पास में FVG होना जरूरी है, यानी कि Fair Value Gap. तो यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे भी देखिए फर्स्ट कैंडल, सेकंड मिटिगेट, सब मिटिगेट हो चुके हैं ऑलरेडी, एक दूसरे ने कैंडल्स को इन्होंने आपस में कर दिया है, ठीक है। आगे देखिए, ये अपनी कौन सी कैंडल है, फर्स्ट, ये सेकंड, ये थर्ड, लेकिन थर्ड ने भी यहाँ थोड़ा सा मिटिगेट कर दिया, तो ये जोन अपना कुछ इस तरीके से बनेगा। यहाँ पे ये क्या हो गया आपका, हो गया FVG, यानी कि Fair Value Gap, ठीक है। Fair Value Gap के बाद क्या आएगा, Order Block. तो आपका ये हो गया Order Block नीचे वाला बचा हुआ, ये आपका ob हो गया Order Block, ठीक है। अब इसमें आपने जैसे मार्केट को सारी चीजें की, अपना स्ट्रक्चर वगैरह देखा, मार्किंग की, तो यहाँ पे आपने एक चीज नोटिस की होगी कि ये दोनों बहुत दूर दूर है, तो अब काम कौन सा करेगा। देखो अब इसमें दो कंडीशन आपके पास होगी, मार्केट या तो इसको हल्का सा रेस्पेक्ट करके अप जा सकता है, देन डाउन गिरेगा, या मार्केट इसके पास डायरेक्टली आएगा फिर अप जाएगा। कंडीशन देखते हैं क्या रहेगी यहाँ पे। कंडीशन दोनों ही मार्केट ने फुलफिल की है, ठीक है। मार्केट ने दोनों ही कंडीशन को कंप्लीटली फुलफिल किया है। मार्केट क्या हुआ, यहाँ से अप गया और यहाँ से डाउन गिरा। अब आप सोचो यहाँ से डाउन क्यों गिरा, क्योंकि यहाँ पे क्या है कि इतना बड़ा सारा इम्बैलेंस है, ये देखिए कंप्लीट इम्बैलेंस है, और उसके ऊपर क्या बचा हुआ, ये पूरा Order Block बचा हुआ है। तो जैसे ही आपको अगर ये चीज़ें अच्छे से मार्क करनी आ जाएगी तो आप बहुत अच्छी तरीके से इन चीज़ों पे काम करोगे, देन आप सारी चीज़ें कंप्लीटली समझ पाओगे और अच्छी trading को इम्प्रूव कर पाओगे। तो ये आपका Order Block हो गया। देन मार्केट यहाँ से क्या आएगा, सडनली डाउन गिरेगा, अच्छी खासी आप एक ट्रेड ले सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। देन मार्केट आया और नीचे वाले को रेस्पेक्ट किया। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे Order Block कौन सा होगा, ये आप Order Block ये मार्क करेंगे, ये वाला इतना सा, और आपका FVG इतना बड़ा होगा ये थर्ड कैंडल तक, बट मार्केट अगेन गिर गया। अब यहाँ से क्यों आया वापस ये बताइए, यहाँ पे भी एक रीजन है, यहाँ से मार्केट क्यों नहीं डाउन गिरा, यहीं से क्यों गिरा, ठीक है बताइए, थोड़ा सोचिए क्यों गिरा यहाँ से। ये आपको मैं बता देता हूँ, जब मार्केट ने यहाँ टैप किया था, टैप करने के बाद मार्केट जब अप गया, ठीक है, तो यहाँ पे क्या होता है कि जितने भी लिक्विडिटी, जितने भी जोन्स वगैरह रिमेनिंग रह जाते हैं, मार्केट उनको लेने के लिए वापस आता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ, जैसे ob टैप हुआ, आपका स्टॉप लॉस यहाँ होगा, तो कई लोग क्या करते हैं कि स्टॉप लॉस दिखाने के लिए इतना सा रख लेते हैं, जैसे क्या करेंगे, इतना सा स्टॉप लॉस रख लेंगे।
और ट्रेड कहाँ तक लगाएंगे, वो ट्रेड यहाँ तक लगाएंगे, ऐसे करके बैठ जाते हैं। तो आपको ऐसा नहीं बैठना है, इसको स्टॉप लॉस को ट्रेल भी करते रहना है, साथ ही साथ जहां पर आपको FVG दिखे उसके अकॉर्डिंग मार्क करना है, ठीक है। ज़्यादातर 90% मार्केट में बता रहा हूँ आपका FVG टैप करेगा, देन आपका मार्केट अप या डाउन डिसाइड करेगा। तो इन चीज़ों का आपको खासकर ध्यान रखना है, ये सारी चीज़ें आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगी, ठीक है, और आप देख भी रहे होंगे शायद। अब देखिए, चलो यहाँ तो अपन थोड़ा छोड़ देते हैं, यहाँ देखिए अगर आपने सोची यहाँ से बाय ले लिया, हाउ एनी कंडीशन बाय ले लिया और आपका टीपी ये था, तो क्या आपकी मार्केट ने टीपी हिट किया? नहीं, टीपी हिट करने से पहले आपका एसएल हिट कर दिया मार्केट यहाँ पे। तो थोड़ा सा ध्यान रखिए, ये देखिए बीच में इतने सारे इम्बैलेंस है, बट ये काम नहीं करेंगे, आपको टॉप वाला एंड देन उसके नीचे वाला, ये दो इम्बैलेंस काम करेंगे, या यहाँ पर रिसेंट वाला, ठीक है। तो आपको थोड़ा सा पेशेंस रखना है वहाँ पे, ट्रेडिंग स्किल्स को अगर आपको इम्प्रूव करना है तो, ठीक है। आगे चलते हैं। अब यहाँ पे पहले अपन मार्क कर देते हैं, यहाँ पे आपका ob ये वाला हो गया, ठीक है। मैं एक साथ मार्क कर देता हूँ सारी चीज़ों को, ये यहाँ से लेकर कंप्लीट आपका ये जोन मार्किंग हो गया, ठीक है। बट यहाँ पे आप एक चीज़ और ध्यान रखना, ये आप ob तो मार्क कर दिए, बट ये जो है इनसाइडेड कैंडल हो गई, ये देखिए ये सारा कुछ इसी कैंडल के अंदर आ रहा है, इनसाइडेड ये वाली, तो आप इसको लेके मार्क करिए, ये इनसाइडेड कैंडल है आपकी, ठीक है। ये आपका Order Block आ गया प्लस इम्बैलेंस। अब जब भी मार्केट आएगा इसमें टैप करेगा या फिर मार्केट आपका डायरेक्टली डाउन जा रहा होगा। देखते हैं क्या सिनेरियो है मार्केट का यहाँ पे। अभी तक मार्केट इसने टैप ही नहीं किया, ऑलरेडी मार्केट डाउन जा रहा है, ठीक है। कब आएगा देखते हैं। ये देखिए जब भी मार्केट आया, मार्केट ने सडनली यहाँ पे टैप किया और मार्केट यहाँ से डाउन जाना शुरू हो गया, ठीक है। ये चीज, अब ये चीज़ आपको थोड़ा सा समझ में आनी चाहिए, चीज़ें आप जानते हो इन चीज़ों को तो बहुत अच्छे से आप अपनी ट्रेडिंग स्किल्स को इम्प्रूव कर पाओगे, साथ ही साथ काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी है जो आप अचीव कर पाओगे, ठीक है। अब ये देखिए इतना अच्छा आपने यहाँ पे मोमेंटम देखा है, इस मोमेंटम को आप कैचअप कर सकते हो। अगर आपने मान लीजिए यहाँ पे भी ट्रेड लगाई है, ठीक है, तो भी आप इतना स्टॉप लॉस को ट्रेल करते करते यहाँ पर बहुत अच्छा ले सकते हो। अगर आप 0.01 का भी लोट लगाते हैं तो भी आप साठ डॉलर आप यहाँ से ले सकते थे, ठीक है। अब मार्केट यहाँ से अब क्यों गया देखते हैं, यहीं कुछ ना कुछ फिर पीछे बचा होगा, Order Block वगैरह काफ़ी सारी चीज़ें देखने को लिए। मैं एक बार थोड़ा सा इसको मार्क कर देता हूँ, ठीक है। अब चलते हैं बैक एंड में। देखिए ये बैक एंड में आ गए अपन, ठीक है। बैक एंड में, बैक एंड में लास्ट सेलिंग कैंडल कौन सी है, ये वाले, बिफोर द buy, buy जाने से पहले मार्केट की सेल कैंडल ये थी, ये इसको इस तरीके से Order Block मार्क कर दिया, बट मार्केट नीचे तक आया, अपन इसको पूरा मार्क कर लेंगे और आपका ये इतना इम्बैलेंस बचा हुआ, इतना इम्बैलेंस मार्क करने की जरूरत नहीं, ऑलरेडी वो दिख रहा है कि मार्केट कहीं ना कहीं मोमेंटम देगा, ठीक है। देखते हैं ये कहाँ तक जाता है।
ये आपका बहुत बड़ा बन रहा है, देखिए कितना, कितने टाइम बाद मार्केट यहाँ से रिस्पेक्ट किया, ये देखिए कितने अच्छे तरीके से रिस्पेक्ट किया। अगर आप इस चीज़ को समझ गए तो आपकी ट्रेडिंग स्किल बहुत अच्छे से इंप्रूव हो जाएगी। देखिए कितने अच्छे से रिस्पेक्ट किया है, एंड देन मार्केट यहाँ से फिर अप जाता है, और अप कहाँ तक गया ये देखिए, यहाँ थोड़ा सा बचा हुआ है, इसको अपन डायरेक्टली इस तरीके से मार्क करते हैं, आप समझ जाएंगे। क्या इसको रिस्पेक्ट किया मार्केट? बिल्कुल इसको रेस्पेक्ट किया, देन मार्केट। अब आप बोलोगे चलो आपके कहने पे हमने ये लगा भी दिया, बट ये तो एसएल उड़ा दिया हमारा, हमने तो यहाँ से यहाँ तक पता, देखिए ये इससे ऊपर नहीं गया है, ठीक है, लास्ट वाला जो है उससे ऊपर नहीं गया है, ये सिर्फ आपका एसएल उड़ाने का काम किया है ये अच्छे से, ठीक है। जो यहाँ तक लेके बैठे होंगे चीज़ों को, चलो ठीक है आपने जैसे भी Order Block वगैरह चीज़ें मार्क कर दी, आप सोचे कि अगेन ड्रॉप हो गया तो देन यहाँ तक जाएगा, नहीं, अब यहाँ से भी क्यों गए मैं बता देता हूँ। यहाँ पे भी कुछ ना कुछ Order Block FVG वगैरह या आईएमबी कुछ तो होगा शायद, देखते हैं क्या है यहाँ पे। ये देखिए आपका यहाँ पे भी Order Block रिमेनिंग है, ये Order Block प्लस FVG, ये तीनों को मिला के, दोनों को मिला के ये कितना बड़ा, इतना बड़ा आपका गैप अप का वो रहा है। देन मार्केट टैप किया एंड बूम अपसाइड, ठीक है। तो इस तरीके से आपको क्या करना है कि Order Block प्लस FVG दोनों चीजें एक साथ देखनी है, उनको अच्छे से मार्क करना है। अगर आपने वो सीख लिया देन आई होप कि आप ट्रेडिंग बहुत अच्छे से कर पाएंगे। अगर आपको इससे रिलेटेड कोई डाउट, कोई प्रॉब्लम्स वगैरह आती है तो देन आप हमारे से डिस्कशन कर सकते हैं या कमेंट में अपना मैसेज छोड़ सकते हैं, ठीक है। आगे देखिए, हाँ इसका बता रहा था मैं। अब देखिए क्या होगा कि जब भी आप ट्रेड लेना तो स्टॉप लॉस थोड़ा सा ऊपर रख दीजिए, क्योंकि हमेशा रखना पड़ेगा। मार्केट ने सिर्फ विक स्वीप की, यहाँ पे कैंडल क्लोजिंग नहीं दी है, ये थोड़ा सा आपको ध्यान रखना, विक स्वीप करके आपका मार्केट यहाँ तक डाउन आया। अब आपको किस तरीके से करना है कि ये इंस्टीट्यूशनल कैंडल्स वगैरह देखनी है, वो सारा मैं आपको बाद में बताऊंगा, ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में। फिर मार्केट यहाँ से अप गया, ठीक है। देखिए कुछ ना कुछ कैंडल जो है, हर कैंडल कुछ बयां करती है, उसको आपको समझना होगा, उसको जानना होगा। ये आपका एक और Order Block बन गया, ठीक है। देखते हैं मार्केट का क्या मोमेंटम रहता है, किस तरीके से मार्केट जाता है। अभी तक मार्केट आया नहीं, तो या तो मार्केट आपका यहाँ तक आ जाएगा, ठीक है। ये करंट सिनेरियो, अगर मार्केट यहाँ तक आता है देन इसका सिनेरियो कुछ इस तरीके से रहेगा।
यहाँ पे मार्केट टैप करेगा, देन हल्का सा ऊपर, हल्का सा आपको यहाँ पर हो सकता है विग वगैरह स्विप करे, देन ये लेगा, देन फिर मार्केट ऐसे ये अप जाएगा, ठीक है। पॉसिबिलिटी इसी तरीके से होगी, क्यों? क्योंकि यहाँ पे ये आपका बॉस हो जाएगा, यहाँ पे आपका ये डायरेक्ट चोज या आईडीएम आप कह लो, देन यहाँ पे आपको एक छोटा सा Order Block कुछ देखने को मिलेगा, ये आपका अच्छा खासा एंट्री सेटअप बनेगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपको सारी चीज़ें देखना है, समझना, मार्क करना है और इजी वे में आप सारी चीज़ें समझेंगे करेंगे तो ये आपको सारी चीज़ें समझ में आएगी। अदरवाइज ये सारी चीज़ें आपके लिए कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगी। अगर आपने प्रैक्टिस वगैरह नहीं की तो आप प्रैक्टिस करते रहिए, ज़्यादा से ज़्यादा आप चीज़ों को समझिए, देन आप तभी कर पाएंगे। Okay, thank you so much everyone.